हेलो फ्रेंड, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों, ऐसे विद्यार्थियों के बारे में हम लोग बात करेंगे, ऐसे एस्पिरेंट के बारे में बात करेंगे जिन्होंने आबकारी का पेपर दिया, जिन्होंने पटवारी का पेपर दिया और जिन्होंने अभी तक वन रक्षक का पेपर दे चुके हैं और उनका परिणाम उनके चाहे अनुसार नहीं आया। ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने पटवारी की परीक्षा दी पर कहीं कुछ भी वजह से, कुछ भी रीजन से उनके मार्क्स कम आए। आबकारी का पेपर दिया, उसमें भी उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। अब वनरक्षक का पेपर भी दे चुके हैं, उसमें भी वो अच्छे मार्क्स नहीं ला पा रहे हैं, कहीं ना कहीं वो हताश हैं, परेशान हैं। उन लोगों के लिए इस सेशन रहने वाला है, उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। अब क्या, व्हाट नेक्स्ट. तो दोस्तों, अपने आप का एनालिसिस करना इस समय बहुत जरूरी है। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। इस लाइन को अगर आप अपने दिमाग और दिल में बसा लोगे तो डेफिनेटली आप कुछ और कर पाओगे। कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी थी, उस कमी को पहचानो और उसको एलिमिनेट करो, उसको हटाओ और आगे बढ़ो। अब आगे क्या, अब आपको सोचना होगा, क्योंकि वो समय है जब आपको अपने बारे में सोचना होगा। क्या आप आगे किसी एग्जाम की, अब एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं या आप इसके अलावा कोई आपके पास दूसरा ऑप्शन है, बिजनेस हो सकता है या प्राइवेट जॉब हो सकती है, या क्या आप इस कंडीशन में हैं कि आगे और तैयारी करना चाह रहे हैं। तो देखिए, 2023 है, इसमें चुनाव है, आपको भी पता है 2023 में चुनाव है एमपी में, और 2024 में जो इलेक्शन है वो है आपके सेंटर में। ये दो डेट आपको दिमाग में, दो साल आपके दिमाग में होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, अभी भी कुछ एग्जाम हैं जो बाकी हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें एमपी में, एमपी कांस्टेबल, एमपी कांस्टेबल और एसआई अभी बाकी है। कभी भी इसका नोटिफिकेशन आ सकता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि कल आ जाएगा, परसों आ जाएगा, पर आप समझदार हो, इतने समझदार तो आप हो कि आप ये अंदाजा लगा सकते हो कि यार चुनावी साल है, बोला गया था एक लाख वैकेंसियों का, बहुत सारी वैकेंसी एग्जाम हो चुके हैं, चल रहे हैं। अब आगामी भर्ती कौन सी है, एमपी एसआई और एमपी कांस्टेबल, ठीक है, ये आप समझते हो। और अगर हम लोग बात करें 2024 में चुनाव है, तो यहां पर आप एसएससी जीडी देख सकते हो, जीडी आपके लिए आ सकती है, या कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है रेलवे में भी इस बार वैकेंसी आएंगी। तो ये दो ऑप्शन आपके पास है। तो एमपी में अगर हम बात करें, एमपी कांस्टेबल, एमपी एसआई आपके पास ऑप्शन होगा, और सेंट्रल में आप एसएससी जीडी, रेलवे में बड़ी भर्तियों की बात करें, बाकी तो सभी डिपार्टमेंट में छोटी वाली, मतलब कहने का मतलब वैकेंसी जो कम रहती है पर आती रहती है, ठीक है। बैंक में हमेशा आ रही है, आपने देखा है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट में भर्तियां हो रही हैं, उनके बारे में आपको जानना होगा। अगर आप एमपी फोकस हो और अगर आप एमपी कांस्टेबल और एसआई के बारे में सोच रहे हो तो आपको ज्यादा समय नहीं लगाना है।
ठीक है, जो हुआ उस पर आपको पानी डालना है, वापिस से खड़े होना है, बाउंस बैक करना है। बाउंस बैक जब तक आप नहीं करोगे ना, जब तक बिल्कुल बहुत दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि जब चिड़िया चुग जाए खेत फिर पछतात हो चुका। ये जो कहावत है ये ऐसे ही नहीं कहेगी, ठीक है, ये कुछ ना कुछ सोच समझ के बनाई होगी। क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं आपने पटवारी की लेट तैयारी करना चालू करे होंगे, आबकारी के समय पे नहीं रह पाए होंगे, वन रक्षक में भी कुछ ऐसा हो गया, कुछ टॉपिक ऐसे थे जो कवर नहीं हो पाए। तो इन सभी को ध्यान में रखिए। एक दिन अपने बारे में आपको सोचना होगा, किसी से बात मत करिए, बिल्कुल अकेले एकांत में बैठ के सोचिए, क्योंकि आप सबसे दुनिया से झूठ बोल सकते हैं पर अपने आप से झूठ नहीं बोल सकते। तो दोस्तों आपको अपने बारे में अपने आप से कहना है कि क्या कमी थी, क्या मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, क्या मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया या मैंने अपना नब्बे परसेंट दिया। अगर आपने अपना नब्बे परसेंट दिया था तो कमी थी, वो दस परसेंट की जो कमी थी ना, उसे आपको दूर करके इस बार वापस से वंस बैक करके, बाउंस बैक करके अपना हंड्रेड परसेंट देना है और सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो भिड़ जाइए, एसआई और कांस्टेबल में आपको भिड़ना है, अभी से रणनीति बनाइए। अब सवाल ये उठता है कि सर पैटर्न पता नहीं, एग्जाम का पैटर्न हमें पता ही नहीं कि कांस्टेबल में क्या आएगा, एसआई में क्या आएगा, कैसा होने वाला है, हम किस बेस पे तैयारी करें, किस बेस पे तैयारी करें, क्या दिमाग में रख के हम लोग तैयारी करें। तो आप अपने को देखिए, आप कहां किस लेवल पे हो और आपको किस लेवल पे जाना है, उस हिसाब से आप तैयारी कर सकते हैं। देखिए मैथ्स तो आएगा ना, मैथ्स तो आएगा, रीजनिंग आएगी, जीएस आएगा, ये तीन सब्जेक्ट तो आएंगे। अब तीन को तो करिए कम से कम। अब एसआई में क्या होगा सर, प्री होगा, मेंस होगा, इंटरव्यू होगा, क्या होगा अभी पता नहीं, कितने आपके फिजिकल के मार्क्स होंगे, कुछ तो सर्कुलेट जो हुआ है उसका कंफर्म अभी नहीं है कि कंफर्म है कि वैसे ही होने वाला है। तो जो है वो रियलिटी है कि रियलिटी के बेस पे आप अपना मैथ्स स्ट्रॉन्ग करिए, आप अपना रीजनिंग स्ट्रॉन्ग करिए, आप जीएस पे भी कमांड कर सकते हैं। तो इन सब्जेक्टों को दिमाग में रख के धीरे धीरे पढ़ना कोशिश करिए। एग्जाम बदल रहा है, पैटर्न बदल रहा है, कंपटीशन ज्यादा है, तो हाई लेवल के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मतलब जो आप सोच सकते हो ना उसके पर, मतलब जो आपने तैयारी करा उसके और डीप से क्वेश्चन बनते हैं। आप कहते हैं ना जीएस का सर कहीं से भी क्वेश्चन आ रहा है, कहीं से नहीं आ रहा है, आपके सिलेबस में आ रहा है, आपने पूरा कंप्लीट सिलेबस नहीं करा है। इस बार आप और अच्छे से करिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी को पढ़िए, साइंस को एक अच्छी कमांड करिए, ठीक है। जिस एग्जाम में हिंदी आता है तो हिंदी पे कमांड करिए, तो धीरे धीरे कमांड करिए, पढ़ते रहिए, रुकना नहीं है, हारना नहीं है, बाउंस बैक करना है और बहुत बढ़िया तरीके से तैयारी करना है। तो एक छोटा सा सेशन मैंने इसीलिए लिया कि मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं वो कहीं ना कहीं निराशा की, आ, उनके चारों तरफ निराशा हो गई है, नेगेटिविटी फैल रही है, पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, तो ऐसी सिचुएशन से वो जूझ रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है और कब तक रहेगा, इस पे भी विचार करिए।
और आपके जो भी डाउट है आप कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपको कोई समस्या है, क्या आपके दिमाग में चल रहा है कि कैसे हमें तैयारी करना है और कैसे आप बेहतर कर सकते हैं, तो आप कमेंट करिए, मैं कमेंट जरूर पढ़ूंगा। आपके कोई भी डाउट हो तो उन्हें सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो उम्मीद है कि आपको, आपको थोड़ा समझने आएगा और आप अपनी रियलिटी के बेस पे डिसीजन लेंगे, क्योंकि आपका एक डिसीजन आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। दोस्तों, एक डिसीजन ज़िंदगी बदल सकता है। इस समय आपने डिसीजन लिया पढ़ने का, लड़ने का, जीतने का, तो डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी बदलेगी। और इस समय आपने क्विट करने का डिसीजन लिया, छोड़ने का डिसीजन लिया, तो डेफिनेटली आप वो अचीव नहीं कर पाएंगे जो आपके अंदर पोटेंशियल है। तो मुझे पता है आपके अंदर पोटेंशियल है, आपके अंदर वो आग है, जोश है, जुनून है, जो आपको आपकी मंजिल तक जरूर पहुंचाएगा। ठीक है, चलिए, जय हिंद, जय माता दी, टेक केयर, बाय बाय।